Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.D. Teleprime की इस वीडियो सिरीज के आज के अधियाई में हम आपको बताएंगे Teleprime में नई कंपनी बनाना इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको Teleprime सौफ्टवेर डाउनलोड करना और इंस्टॉल करना बताया था आज हम आपको बताएंगे Teleprime में हिसाब किताब मैंटेन करने के लिए नई कंपनी कैसे बनाते हैं साथ ही कुछ अन्य महत्पुन जानकारियां भी देंगे आगे बढ़ने से पहले एक निवेदन है कि यदि आप इस वीडियो का सही लाब लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में बताया जाए ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें आए सबसे पहले Tele open कर लेते हैं उसके लिए Tele के आइकॉन पर जाकर माउस से डबल क्लिक करें और यदि आएकॉन दिखाई नहीं बढ़ रहा है तो स्टार्ट बटन पर जाकर क्लिक करें और यहां टाइप करें Tele Prime ऐसा करते ही सबसे उपर Tele Prime दिखाई पड़ेगा जोकि सिलेक्टेट होगा एंटर प्रेस करें या उसपर पॉइंटर ले जाकर माउस से क्लिक करें यदि आप लाइसेंस्ट Tele Software का उप्योग कर रहे हैं तो सीधे Tele Software खुल जाएगा और यदि आप Tele का Educational Version उप्योग कर रहे हैं तो इस तरह की विंडो दिखाई पड़ेगी इसमें Continue in Educational Mode पहले से ही सिलेक्टेड है आप चाहें तो एंटर प्रेस करें या माउस से उसपर क्लिक करें और यदि चाहें तो इसकी शॉटकट की T प्रेस करें यह देखिए यहां उपर कोने में Tele Prime EDU लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आपका लाइसेंस जिस भी प्रकार का होगा जैसे Educational, Silver, Gold आदी वो यहां पर लिखा हुआ दिखाई देगा इस पर क्लिक करके आप लाइसेंस की सारी इंफोर्मेशन ले सकते हैं हम वापस पिछली स्क्रीन पर जाने के लिए स्केप की प्रेस कर रहे हैं चले आगे बढ़ते हैं हम यह टैली में नई कंपनी बनाना है उसके लिए Create Company में जाना होगा देखे उपर के और Create Company दिखाई पढ़ रहा है जो की Highlighted है आप चाहें तो Enter प्रेस करें या माउस से क्लिक करें यह देखे Company Creation स्क्रीन आ गई है यहां आपको अपनी कंपनी का नाम देना होगा नाम टाइप करने के बाद आगे बढ़ते के लिए Enter प्रेस करें यह देखे Mailing Name में वही नाम आ रहा है जो हमने उपर टाइप किया था Enter प्रेस करें अब address में अपनी कंपनी का पूरा पता टाइप करें आपके जानकारिक के लिए बता देए कि Mailing Name में जो नाम होता है और यहां आप जो address देते हैं Tally में कोई भी प्रिंट निकालने पर वो उस प्रिंट पर दिखाई पड़ता है यहां पर एक खास बात ध्यान रखें Tally में सबी जगह आगे बढ़ने के लिए Enter का उप्योग किया जाता है और मान लिजे आपको लगा कि पहले कोई गलती हो गई है तो पीछे जाने के लिए Big Space की का उप्योग किया जाता है Enter प्रेस करते हुए आगे बढ़े State के आगे आपको अपना State यानी राज्य सेलेक करना है उसके लिए Right Side में List of States आ रही है आप अपने State के नाम का पहला अक्षा टाइप करें जैसे हमने मध्य प्रदेश के लिए टाइप किया M तो देखे इस अक्षर से शुरू होने वाले सभी States के नाम यहाँ पर दिखाई पढ़ रहे हैं आप Up या Down Arrow की से अपनी State के नाम पर जाकर Enter प्रेस करें पिन कोड में अपने शहर का पिन कोड डालें अब यहाँ पर अपना Phone Number डालें मान लिजए आपके पास Phone Number नहीं हैं तो इसे Blank छोड़ने यानि Skip करने के लिए Enter प्रेस करें इसे तरह मांगी गई सभी जानकारी भड़ते हुए आगे बढ़ें Financial Year Begins From के सामने अभी जो Financial Year चल रहा होगा टैली खुद ही उसके आरंब होने की तारीख यहाँ दे देगा यदि आप किसी और Financial Year में काम करना चाहते हैं तो उसके आरंब होने की तारीख आप अपनी आवश्यक्ता के अनुसार यहाँ पर दे सकते हैं भ्यान रखें भारत में Financial Year एक अप्रेल से शुरू होकर 31 मार्च को समाप्त होता है और हम Financial Year 2020-21 का हिसाब किताब इस कंपनी में रखना चाहते हैं तो यहाँ हमें जो तारीख चाहिए वो है एक अप्रेल 2020 जो की दिखाई पढ़ रही है एंटर प्रेस करके आगे बढ़ेंगे इसके बाद आप देख रहे हैं Books Beginning From इसमें वो ही तारीख आ रही है जो हमने उपर डाली थी आप चाहें तो इसे बदल भी सकते हैं इसे बदलने के आवशिक्ता क्यों होती है उसका कारण समझ लेते हैं हम Financial Year 2020-21 में कंपनी बना रहे हैं और Financial Year की शुरुआत हो रही है एक अपरेल 2020 से तो यह तो सही है पर हमारी जो कंपनी है वो शुरू हो रही है एक जुलाई 2020 से यानि हम जो कंपनी बना रहे हैं उसमें हिसाब किताब एक जुलाई 2020 से रखने वाले हैं तो Books Beginning From में हम एक जुलाई 2020 डालेंगे इसे यह होगा कि यदि हम कंपनी में अंजानी में भी कोई ट्रांजेक्शन इसके पहले के पीरेड में रिकॉर्ड करने का प्रयास करेंगे तो वो नहीं होगा यहां एक और खास बात का ध्यान रखें एडुकेशनल मोड में हम सिर्फ तीन ही तारीखों में काम कर सकते हैं और वो है एक दो और एक तीस मतलब जब आप डेट चेंज करेंगे तो टैली एक दो और एक तीस के अलावा किसी और डेट को एकसेप्ट नहीं करेगा इसलिए हमने यहां जुलाई की एक तारीख ली है यह देखिए एकसेप्ट वाली विंडो आ रही है आपने जो डीटेल्स दी है वो फिर से चेक कर लें यदि ठीक है तो इसे एकसेप्ट करने के लिए यस करना होगा जिसके लिए y प्रेस करें या फिर enter प्रेस करें यदि आपने जो डीटेल्स भरी है उन्हें एकसेप्ट नहीं करना चाहते हैं तो no के लिए n प्रेस करें या फिर escape की प्रेस करें ऐसा करते हैं आप प्रारंभिक स्थिति में आ जाएंगे अब यदि आप कुछ परिवर्थन करना चाहते हैं तो कर लें अब हमें आगे कोई correction नहीं करना है तो हम इस screen को accept करने के लिए ctrl और a की को एकसाथ प्रेस कर रहे हैं ctrl और a किसी भी screen या window को accept करने का shortcut है देखें यहाँ एक message आ रहा है company created successfully और नीचे की और कुछ features दिखाई पड़ रहे हैं इन features के बारे में हम आपको आगे समझाएंगे अभी हम इस pop-up window को accept करने के लिए ctrl और a की को प्रेस कर रहे हैं देखें यहाँ पर gateway of tally की screen आ रही है इसमें सबसे उपर दिखाई देने वाले इस भाग को top menu bar कहते हैं इसमें हमें company, data, go to, import, export, email, print, help आदी से समबंधित options मिलते हैं इस top menu bar की विशिष्टा ये है कि tally में कोई भी काम करते समय यह हमेशा top पर ही उपलबद रहता है और यदि हम tally में कोई काम कर रहे हैं तो उस काम को बंद किये बिना ही हम इन options का उप्योग कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं, top menu bar के बाद अब बात करते हैं right side button bar के बारे में जिसमें अभी कुछ shortcuts दिखाई पढ़ रहे हैं जब आप tally में आगे काम करेंगे तो आपके काम की जरूरत के हिसाब से यहां के shortcuts बदलते रहेंगे जैसे कि अभी हमने vouchers के लिए वी प्रेस किया देखिए ऐसा करते ही vouchers से संबंदिच chapters यहां पर आ गए हैं हम वापस पिछली स्क्रीन पर जाने के लिए escape की प्रेस कर रहे हैं यहां जो आप Gateway of Tally लिखा हुआ देख रहे हैं इसे हम Tally का मुख्य दर्वाजा भी कह सकते हैं इसे चार भागों में organize किया गया है Masters, Transactions, Utilities और Reports इनके बारे में हम आगे काम करते समय डिटेल में जानेंगे अभी जो हमने कंपनी बनाई है वो खुली हुई है देखें यहां bold अक्षरों में उसका नाम दिखाई पढ़ रहा है और उपर की और current period में जिस period में एक कंपनी खुली है वो दिखाई पढ़ रहा है current date में आप 1 July 2020 देख रहे हैं यह वो ही तारीख है जो हमने कंपनी बनाते समय books beginning from में ली थी date of last century के नीचे कोई तारीख नहीं आ रही है उसके जगब पर no voucher centered लिखा है क्योंकि अभी हमने इस company में कोई transaction record नहीं किया है जब हम कोई transaction record कर देंगे तो आखिरी transaction की जो date होगी वो यहां पर दिखाई देगी चलिए अब एक नई company और बना लेते हैं उसके लिए create company option पर जाना होगा जो कि अब उपर दिखाई नहीं पड़ रहा है क्योंकि हमने जो company बनाई है वो open है अब create company के लिए उपर जहां पर company लिखा है वहां पर हमें mouse से click करना होगा या alter और के प्रेस करना होगा दियान रखें किसी भी की के नीचे यदि एक underline हो तो इसका मतलब है कि alter के साथ उस की को प्रेस करना है हम alter और के प्रेस कर रहे है ये रेखें एक menu आ गया है जिसमें create highlighted है हम enter प्रेस कर रहे है enter प्रेस करते ही company creation screen आ गई है यहाँ company का नाम और details डाल देते है financial year begins from में 1 April 2020 by default आ रहा है और यही हमें चाहिए भी हम enter प्रेस कर रहे है देखें books beginning from में भी यही तारीख आ गई है हम यही रहने देते हैं और enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे है और company को accept कर लेते है देखें company created successfully का message आ रहा है और नीचे की और पहले की तरह ही कुछ features दिखाई पढ़ रहे है अभी हम इस pop-up विंडो को accept करने के लिए control और A की प्रेस कर रहे है अभी हमने जो नई company बनाई अब उसका नाम बोल्ड अक्षरों में दिखाई पढ़ रहा है उपर के और current period में जिस period में ये company खुली है वो दिखाई पढ़ रहा है current date में आप 1 April 2020 लिखाई देख रहे हैं ये वो ही तारीख है जो हमने company बनाते समय books beginning from में ली थी चलिए अब demo company के नाम से एक company और बना लेते हैं ध्यान रखे यदे हम कोई भी काम करेंगे तो जिस company का नाम board अक्षर में दिखाई पढ़ रहा है वो काम उस company में होगा यदि आप कोई दूसरी company में काम करना चाहते हैं तो company change करने के लिए उस दूसरी company पर mouse से क्लिक करें अब हम एक एक करके तीनों company इसको बंद कर देते हैं company बंद करने के लिए हमें ऊपर company पर क्लिक करना होगा या alter और k की इसको प्रेस करना होगा यह देखिए menu open हो गया है जिसमें आप shut लिखा हुआ देख रहे हैं इसकी shortcut key है control और F3 और यही shortcut इस दरह से लिखा हुआ भी दिखाई पड़ सकता है ध्यान रखें किसी भी key के नीचे यदि दो underlines हो तो इसका मतलब है कि control के साथ उसकी को प्रेस करना है अभी हमने जो shortcut key देखी उसका उप्योग हम बाहर से ही कर सकते हैं तो आईए उसके लिए escape key प्रेस करके पहले वाली स्क्रीन पर चलते हैं यह हम पुरानी स्क्रीन पर आ गए हैं शट कंपनी के लिए control और F3 कीज को एक साथ प्रेस करें यह देखे शट कंपनी की स्क्रीन आ रही है और अभी टैली में जितनी भी कंपनीयां खुली हुई हैं उनके नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप ज़स भी कंपनी को बंद करना चाहते हैं उस पर जाकर एंटर प्रेस कर दें यह देखे नेम आफ कंपनी में से वो कंपनी हट गई है इसी तरह हम कंट्रोल और F3 से दूसरी और फिर तीसरी कंपनी भी बंद कर देते हैं अब टैली बंद करने के लिए स्केप की प्रेस करें एक पॉप अप आएगा जिसमें क्विट लिखा है और उसके बाद क्विश्यन माग है यानि पूछा जा रहा है कि क्या आप टैली बंद करना चाहते हैं यस के लिए एंटर प्रेस करें और यदि आप टैली बंद नहीं करना चाहते हैं तो एन प्रेस करें हम एन प्रेस करें हैं ध्यान दें, इस स्क्रीन से सीधर टैली बंद करने के लिए शॉटकट है CTRL Q, इन्हें एक साथ प्रेस करें, इस वेडियो में आपने जाना, टैली स्टार्ट करना, नई कंपनी बनाना, कंपनी शट करना और टैली बंद करने के बारे में, अगली वेडियो में हम आपको कंपनी, डिलीट कंपनी, इत्यादी ओप्शिन्स के बारे में,